हेलो बच्चों, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो में हम क्लास थ्री के चैप्टर बहादुर बित्तो के क्वेश्चन आंसर को डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं आज की हमारी वीडियो को। आज की वीडियो का हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, शेर किसान से क्या लेने गया था? तो इसका राइट आंसर हमारा हो जाएगा, शेर किसान से उसका बैल लेने गया था। शेर ने बित्तो को राक्षसी क्यों समझ लिया? बित्तो ने एक चाल चली। उसने किसान से कहा कि तुमने तो चार शेर फांस रखे थे, यहाँ तो एक ही है, चलो कोई बात नहीं, एक ही शेर नाश्ते के लिए काफ़ी है। यह सुनकर शेर ने बित्तो को राक्षसी समझ लिया। बित्तो का पहनावा भी ऐसा ही था, उसने सिर पर पकड़ और हाथ में दराती पकड़ रखी थी, जिसे देखकर शेर डर गया। तो ये जो आंसर है वो आप इसमें लिख सकते हैं, आप अपने अकॉर्डिंग इसको मॉडिफाई भी कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बैल की जान कैसे बच गई? तो बैल की जान बित्तो के उपाय से बच गई। उसने धैर्य से काम लिया। शेर ने बित्तो को चार शेरों का नाश्ता करने वाली समझ लिया और भाग गया। तो बित्तो की समझदारी से जो है बैल की जान बच गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नीचे कुछ शब्दों के नीचे रेखा खींची हुई है, उन्हें ध्यान में रखते हुए नीचे लिखे वाक्यों को अपने शब्दों में लिखना है। बित्तो घोड़े पर सवार हो गई, जिनके नीचे अंडरलाइन है। तुम घर की गाय को शेर के हवाले कर रहे थे, आज एक राक्षसी से पाला पड़ गया। अगर बैल आपके हाथ नहीं आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। और शेर को देखते ही किसान के होश हवास गुम हो गए। तो इनके आंसर जो है कुछ इस टाइप से हम लिखेंगे, घोड़े पर बित्तो सवार हो गई। इसमें जो फर्स्ट वाला था बित्तो घोड़े पर सवार हो गई, इसको हम लिखेंगे घोड़े पर बित्तो सवार हो गई। Then second वाले को, घर की गाय को ही तुम शेर के हवाले कर रहे थे, एक राक्षसी से आज पाला पड़ गया, आपके हाथ बैल ने आए तो मेरा नाम भेड़िया नहीं। और जैसे ही किसान ने शेर को देखा उसके होश हवास गुम हो गए। तो ये आपका जो क्वेश्चन है ये एनसीईआरटी के बुक के ही क्वेश्चन हैं, हम उन्हीं को डिस्कस कर रहे हैं अभी। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, शेर तो डरकर भाग गया, सोचो तो भेड़िए का क्या हुआ होगा। तो जैसा कि हमने स्टोरी में पढ़ा था कि उनकी जो पूंछ थी वो आपस में बंधी हुई थी, तो जब शेर भागा तो शेर के साथ साथ क्या हुआ, भेड़िया को भेड़िया भी जो है घसीटता हुआ चला गया। तो मे भी वो घायल हो गया होगा, उसकी हड्डियां वगैरह टूट गई होंगी। तो इसका आंसर कुछ इस टाइप से हम लिखेंगे कि शेर की पूंछ भेड़िया से बंधी थी, तो जब शेर डरकर भागा तो उसके साथ भेड़िया भी घसीटता गया होगा, इससे भेड़िया बहुत घायल हो गया होगा, चोटें भी आई होंगी और हड्डियां भी टूट गई होंगी। तो शेर किस किसान के पास कितनी बार गया, कहानी देखे बिना ही आपको बताना है। तो एक बार तो स्टार्टिंग में गया था, जब वो बोलने गया था कि या तो अपना बैल दे दो या फिर मैं तुम्हें खाऊंगा। और सेकंड टाइम कब गया था, जब भेड़िए ने उसको बोला था कि वो तो बित्तो थी, आप वैसे ही डर गए, एक बार और ट्राई करते हैं। तो शेर किसान के पास दो बार गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आता है, मेरी छत पर मोर आया, मेरी छत पर मोरनी आई। मोर मोरनी के तरह नीचे लिखे शब्दों के भी आपको रूप बदलने हैं। औरत, शेर, बच्चा, घोड़ा, मछुआरा, राजा। तो उनके आंसर कुछ इस टाइप से हम लिखेंगे। औरत का आदमी, शेर का शेरनी, बच्चा बच्ची, घोड़ा घोड़े, मछुआरा मछुआरन, राजा रानी। तो ये आप जो है इस टाइप से इसका आंसर लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। शेर ने बित्तो को राक्षसी समझ लिया। वह खेत में नहीं जाना चाहता था, पर भेड़ी भेड़िए के समझाने पर वह राजी हो गया। सोचो शेर और भेड़िए के बीच क्या बातचीत हुई होगी। तो शेर और भेड़िए के बीच क्या बातचीत हुई होगी, तो इसका कुछ इस टाइप से उनकी बातचीत हुई होगी। जैसे शेर उसको बोलता, भेड़िए तुम क्यों हंस रहे हो? तो भेड़िया, महाराज वह तो एक औरत थी। शेर, नहीं नहीं वह सचमुच राक्षसी थी। तो भेड़िया उसको बोल रहा है, मैंने अपनी आंखों से देखा है महाराज, वह तो बित्तो नामक एक औरत थी जिसे आपने राक्षसी समझ लिया। तुम सच कह रहे हो? शेर उसको बोलता है। भेड़िया, हाँ महाराज मैं ठीक कह रहा हूँ, आप मेरे साथ चलें। शेर, ठीक है, लेकिन तुम अपनी पूंछ मेरी पूंछ से बांध लो। तो कुछ ये जो अंडरलाइन वाले हैं कि आपके आंसर हो जाएंगे, इनको आप पॉज करके वीडियो को आराम से देख के लिख सकते हैं। Then next question है, भेड़िए ने शेर को भोले महाराज क्यों कहा और क्या शेर सचमुच भोला था? तो शेर ने किसान की पत्नी को राक्षसी समझ लिया था, इसलिए शेर भोला था। वह भूल गया था कि मनुष्य की पत्नी राक्षसी नहीं हो सकती। यदि वह राक्षसी होती तो सबसे पहले पति वह बैल को ही खा जाती। तो इसीलिए जो है भेड़िए ने शेर को भोले महाराज कहा था कि उसने बित्तो को राक्षसी समझ लिया था। शेर ने भेड़िए की पूंछ के साथ अपनी पूंछ क्यों बांध ली थी? शेर ने डर के कारण अपनी पूंछ भेड़िए की पूंछ से बांध ली ताकि भेड़िया उसे छोड़कर न भागे और राक्षसी उसे खा न जाए, क्योंकि शेर जो है वो अब की बार आ, किसान के पास जाने से डर रहा था, उसको डर लग रहा था, इसलिए उसने अपनी पूंछ भेड़िए से बांध ली। क्या सिर्फ सॉरी क्या शेर फिर कभी बित्तो के खेत की तरफ गया होगा? हाँ तो क्यों, नहीं तो क्यों। तो हमें लगता है कि शेर जो है फिर कभी भी खेत की तरफ नहीं गया होगा, क्योंकि उसने बित्तो को सचमुच में राक्षसी ही समझ लिया था, तो उसके मन में डर बैठ गया था। तो हमें लगता है कि शेर जो है फिर कभी नहीं गया होगा खेत की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, बित्तो की हिम्मत तुम्हें कैसी लगी? अगर तुम बित्तो की जगह होती तो शेर से कैसे निपटती? तो बित्तो की हिम्मत जो है हमें प्रेरणा देती है। क्या प्रेरणा देती है कि कठिन समय में भी समझदारी से काम लेना चाहिए। कि जो टफ टाइम भी आता है तो उसमें भी अगर आप अपनी समझदारी से काम लेते हैं तो बड़ी से बड़ी प्रॉब्लम को भी हम सोल्व कर सकते हैं। और अगर मैं बित्तो की जगह होती शायद डर कर भागती या शोर मचाती और इस तरह लोग इकट्ठे हो जाते, शेर डर कर भाग जाता। इसकी जगह आप अपना कोई भी आंसर अपना जो भी आपको ठीक लगे वो लिख सकते हैं। Then next question पे आते हैं, शेर जंगल पर राज करता था। मेरा राज किसी से न कहना, राज और राज को बोलकर देखो, दोनों के बोलने में फ़र्क है ना। कहानी में ऐसे ही ज़ पर लगे नुक्ते वाले शब्द ढूंढने हैं, तो ये कुछ शब्द आपको दिए गए हैं।
इन शब्दों को आप लिख सकते हैं। इसी में सेकंड क्वेश्चन है, आप अपने मन से सोचकर जय पर लगे नुक्ते वाले पांच शब्द लिखने हैं। तो ये वो शब्द हैं जो आप इसमें लिख सकते हैं, कागज़, ताज़ा, जमानत, जनाजा और ज़्यादा। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, अगर ऐसा होता तो, अगर तुम शेर की जगह होती तो क्या करती। तो इसमें आप जो है अपने हिसाब से अपनी लैंग्वेज में ही आंसर लिखेंगे, ये सिर्फ आपके सैंपल के लिए। अगर मैं शेर की जगह होती तो किसान को घर जाने का मौका ही ना देती, पहले ही बैल की छलांग लगाकर पहले ही बैल को छलांग लगाकर दबो देती, किसान डर के मारे भाग जाता। तो इसमें आप अपने हिसाब से कोई भी आंसर लिख सकते हैं। अगर तुम बित्तो की जगह होती तो शेर से कैसे निपटती। अगर मैं बित्तो के स्थान पर होती तो अपने पड़ोसी किसानों को इकट्ठा करती और उनके साथ शोर मचाते हुए खेत की ओर जाती, शोर सुनकर शेर भाग जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, कहानी में तुमने दराती का चित्र देखा, नीचे ऐसे ही कुछ और औजारों के चित्र दिए गए हैं, उन्हें पहचानो और बॉक्स में दिए गए शब्दों से सही शब्द ढूंढकर लिखना है। तो ये जो है हमारी ये हथौड़ी है, ये जो है ये हमारा पेचकस है, then ये हमारी खुरपी है, ये जो है हमारी करनी है और ये जो है आरी है। इसके अलावा यहाँ से भी आप इसको वीडियो को पॉज करके इनको आराम से देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, शेर ने किसान से कहा अपना बैल मुझे दे दो वरना मैं तुम्हें खा जाऊंगा। वरना शब्द का वरना शब्द का इस्तेमाल करते हुए तीन वाक्य हमें बनाने हैं। तो ये वो तीन वाक्य, इसके अलावा भी बहुत सारे वाक्य आप अपने अकॉर्डिंग बना सकते हैं, ये सिर्फ आपके सैंपल के लिए हम लोगों ने बनाए। चलो चले जाओ वरना माँ को बता दूंगी, या मुझे भी खाने को दो वरना सब गिरा दूंगी, जल्दी तैयार हो जाओ वरना देर हो जाएगी। तो इस टाइप के और भी बहुत सारे वाक्य वरना लगा के आप बना सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कई जगह जगहों पर गांव में औरतें खेतों में भी काम करती हैं, तुम्हारे आसपास की औरतें और लड़कियां क्या क्या करती हैं। ये क्वेश्चन भी, इसका आंसर भी आप अपने हिसाब से देंगे कि आपके आसपास आप लोग क्या देखते हैं, क्या काम होता है। जैसे हमारे आसपास की कई औरतें और लड़कियां बच्चों को पढ़ाती हैं, कुछ घर की साफ सफाई, खाना बनाने का काम करती हैं, कुछ दुकानें चलाती हैं, कुछ कपड़े सिलने का काम करती हैं। तो आपके घर के आसपास भी आप जो देखते हैं आप उसको लिख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे, शेर और घोड़े में कई अंतर होते हैं। ध्यान से सोचकर नीचे लिखना है कि शेर और घोड़े में क्या अंतर होता है, और वो खाने जो अंतर है वो इन के बेस पे आपको बताना कि खाने में क्या अंतर होता है, घर में, रंग में, आदतें में। तो खाने में जो है शेर मांस खाता है, मांसाहारी होता है, जबकि घोड़ा घास खाता है। घर में जो है शेर जंगल की गुफा में रहता है, जबकि घोड़ा अस्तबल में रहता है। शेर का रंग भूरा और सुनहरा होता है, जबकि इसका काला, सफ़ेद, भूरा, चितकबरा होता है। आदतें जो है जानवरों को मारकर खाना शेर की आदत होती है, और सामान ढोना और सवारी करना ये घोड़े की आदत होती है। तो यहाँ से आप इसको देख सकते हैं। लास्ट क्वेश्चन जो हमारा है, नीचे दिए गए शब्दों को सही तालिका में लिखना है। कुछ शब्द हमें दिए गए हैं जैसे किसान, बोतल, लता, कक्कू, केला, कलम, राजू, रानू, चूहा, नीना, शेर, जूता, चारपाई, पगड़ी, खरगोश, करेला, छलनी, बित्तो, घोड़ा, गोरैया, बाल्टी, पीपल, कोयल, नीम, किताब, दराती। तो इसमें आपको जानवर छांटने हैं, तो ये आपके जानवर हो जाएंगे और ये आपकी चीज़ें हो जाएंगी, ये नाम हो जाएंगे। जैसे जानवर में चूहा, शेर, खरगोश, घोड़ा, गोरैया, कोयल, और नाम में लता, कक्कू, किसान, और ये चीज़ें। यहाँ से आप इसको वीडियो को पॉज करके आराम से इनको देख सकते हैं।
तो आज का चैप्टर हमारा यहीं पे समाप्त होता है। उम्मीद करते हैं कि आज का आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, क्वेश्चन आंसर आपको अच्छे से समझ में आए होंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए आप खुश रहिए, स्वस्थ रहिए। Thank you.